नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे daily Chhattisgarh current affair series में। आज हम 20 और 21 फरवरी के करेंट अफेयर्स के बारे में चर्चा करेंगे। आपको इस वीडियो की PDF हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगी और आपने अगर अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें हमारे इस यूट्यूब चैनल को। चलिए, हमने जो पिछले वीडियो में जो पढ़ा था उसका एक क्विक रिवीजन हम कर लेते हैं। महंत राजा सर्वेश्वर दास अखिल भारतीय हॉकी प्रतियोगिता का खिताब किसने जीता है? तो इसका सही आंसर है पेट्रोलियम बोर्ड नई दिल्ली ने। रीपा की तर्ज पर कितने नगर निगम और नगर पालिका में अर्बन कॉटेज एवं सर्विस इंडस्ट्रीज पार्क खुलेंगे? इसका सही आंसर है सभी नगर निगम और नगर पालिका में। छत्तीसगढ़ में कहाँ विश्व स्तरीय central library cum reading zone बनाया जाएगा? इसका सही आंसर है Bhilai में। सॉफ्टवेयर एवं हार्डवेयर सुविधा सहित बीपीओ कहाँ खोले जाएंगे? इसका सही आंसर है Raipur एवं Bhilai में। मुख्यमंत्री शहरी स्लम स्वास्थ्य योजना के तहत सर्वश्रेष्ठ कार्य करने के लिए किस जिले को छत्तीसगढ़ में पहला स्थान प्राप्त हुआ? इसका सही आंसर है धमतरी को। राज्य सरकार ने चुंगी कर को छब्बीस रुपए से बढ़ाकर कितने रुपए करने की घोषणा की है? इसका राइट आंसर है पैंतीस रुपए। शिक्षा दूत पुरस्कार वर्ष 2022 हेतु कुल कितने शिक्षकों को सम्मानित किया गया है? इसका सही आंसर है सत्ताईस शिक्षकों को। ग्रामीण क्षेत्रों में स्थापित किए गए Mahatma Gandhi rural industrial park की तरह शहरी क्षेत्रों में किस पार्क की स्थापना की जाएगी? इसका सही आंसर है अर्बन रूरल इंडस्ट्रियल पार्क की। चलिए आज का पहला प्रश्न देखते हैं। छत्तीसगढ़ के कितने जिलों में सोया चिक्की के स्थान पर सप्ताह में चार दिन स्कूली बच्चों को मिलेट्स से निर्मित खाद्य पदार्थ वितरित किए जाएंगे? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी बारह जिलों में। हाल ही में केंद्र सरकार ने छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल द्वारा मध्याह्न भोजन योजना में मिलेट्स को जो शामिल करने की जो प्रस्ताव है ना उनको मंजूरी दे दी है। अब कौन सा? प्रधानमंत्री पोषण शक्ति योजना के तहत, कौन सा योजना? प्रधानमंत्री पोषण शक्ति योजना के तहत जो है ना छत्तीसगढ़ के बारह जिलों में है ना, कितने जिलों में? बारह जिलों में सोया चिक्की के स्थान पर सप्ताह में जो है चार दिन स्कूली बच्चों को मिलेट्स से निर्मित खाद्य पदार्थ वितरित किए जाएंगे। राज्य में मिलेट मिशन के अंतर्गत जो है ना मिलेट्स उत्पादक किसानों को ना नौ हजार रुपए की इनपुट सब्सिडी भी प्रदान की जा की जा रही है और वर्ष दो हज़ार तेईस को जो है ना अंतर्राष्ट्रीय मिलेट वर्ष के रूप में भी घोषित किया गया है। भारत में जो दो वर्गों में ना मोटे अनाज उगाए जाते हैं, प्रमुख मोटे अनाज जो है ना उसमें प्रमुख मोटे अनाजों में जो आता है ना ज्वार, बाजरा और रागी शामिल है, और जबकि गौण मोटे अनाज में जो है ना उसमें कंगनी, कुटकी और कोदो सावा जो है वो शामिल है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में मिलेट्स उत्पादक किसानों को कितने हजार रुपए प्रति एकड़ इनपुट सब्सिडी दिया जा रहा है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी नौ हजार रुपए। मिलेट मिशन के अंतर्गत राज्य के मिलेट्स उत्पादक किसानों को जो है ना नौ हजार रुपए की इनपुट सब्सिडी जो है प्रदान की जा रही है। छत्तीसगढ़ में समर्थन मूल्य पर कोदो कुटकी खरीदने और रागी को जो खरीदने वाला है ना, छत्तीसगढ़ जो है पहला राज्य है देश का, और पहले ही साल जो था ना कितने पचपन हजार क्विंटल मिलेट्स की जो है खरीदी की गई है। कोदो कुटकी और रागी का जो बाजार मूल्य जो पहले बारह से पंद्रह रुपए होता था ना, वो अब वर्तमान में जो है पच्चीस से अट्ठाईस रुपए किलो जो है हो चुका है। अगला प्रश्न है, सतत विकास लक्ष्यों की मॉनिटरिंग के लिए तैयार की गई Chhattisgarh SDG district progress report 2021 का विमोचन किसने किया है? चार ऑप्शन है, इसका सही आंसर है ऑप्शन ए श्री भूपेश बघेल जी ने किया है। छत्तीसगढ़ में श्री भूपेश बघेल जी ने अपने निवास कार्यालय में राज्य योजना आयोग द्वारा सतत विकास लक्ष्यों की मॉनिटरिंग के लिए तैयार की गई Chhattisgarh SDG district progress report 2021 का जो विमोचन किया है और ना एसडीजी डैशबोर्ड को भी जो है लॉन्च किया है। और साथ ही साथ जो है ना छत्तीसगढ़ के जो मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने, उन्होंने छत्तीसगढ़ स्वामी विवेकानंद तकनीकी विश्वविद्यालय Bhilai की जो है ना ई लाइब्रेरी का भी वर्चुअल शुभारंभ किया है। अगला प्रश्न है, पॉडकास्ट एवं बहुभाषा शिक्षा की समझ पर ऑनलाइन कोर्स की शुरुआत किस राज्यों में की जा रही है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी छत्तीसगढ़ में। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस जो है ना 21 फरवरी के अवसर पर राज्य के विभिन्न क्षेत्रों में ना बच्चों द्वारा बोले जाने विभिन्न भाषाओं एवं बोलियों में प्रचलित कहानियों के आधार पर ना पॉडकास्ट तैयार कर कक्षाओं में उनका उपयोग करना प्रारंभ किया जा रहा है। इसके साथ ही लैंग्वेज और एवं लर्निंग फाउंडेशन जो है ना एल एल एफ द्वारा बहुभाषा शिक्षा की समझ पर ना ऑनलाइन कोर्स भी तैयार किया जा रहा है, जो जिला एवं विकास खंड स्तरीय शिक्षा अधिकारियों के लिए प्रारंभ किया जाएगा। किसके लिए? इसको ध्यान रखिएगा, जिला एवं विकास खंड शिक्षा अधिकारियों के लिए है। जैसे इस कोर्स का जो अधिकारी जो है ना इस कोर्स को करने के बाद जो है ना बच्चों को और उनकी भाषाओं को सीखने में ना समुचित अवसर प्रदान करने में अपनी भूमिका निभा सकेंगे। अब ये किया क्यों जा रहा है? क्योंकि भूपेश बघेल जी ने ना स्कूली बच्चों को उनकी स्थानीय भाषाओं में शिक्षा देने की जो है ना घोषणा की थी, और जिनके आधार पर मातृभाषा शिक्षण दिवस पर विभिन्न कार्य प्रारंभ किए गए हैं। इसका लाभ जो है ना राज्य में आदिवासी अंचल के बच्चों को जो है मिल रहा है। और जो छत्तीसगढ़ जो है ना राज्य का पहला, छत्तीसगढ़ जो है ना पहला राज्य है जहाँ लैंग्वेज एवं लर्निंग फाउंडेशन और यूनिसेफ के सहयोग से जो है ना भाषा संरक्षण के कार्य को भी पूरा किया गया है। अगला प्रश्न है, लैंग्वेज एवं लर्निंग फाउंडेशन और यूनिसेफ के सहयोग से भाषाई सर्वेक्षण का कार्य पूरा करने वाला पहला राज्य कौन सा है? चार ऑप्शन है, इसका सही आंसर है ऑप्शन बी छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ में पाली महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए कोरबा में। छत्तीसगढ़ में जो पाली महोत्सव है ना कब से कब तक होता है? 18 फरवरी से 19 फरवरी 2023 तक होता है, जो दो दिवसीय यह आयोजन था। छत्तीसगढ़ के कोरबा में ना पाली महोत्सव जो है वो आयोजित किया जाता है और पाली में ही किया जाता है। यह महोत्सव जो है ना शिवरात्रि के दिन शुरू होता है और दो दिनों तक चलता है यह, है ना। इस बार जो है ना यह पंचायत केरा झरिया पाली में हुआ है यह महोत्सव। अगला प्रश्न है, सरहरगढ़ महोत्सव का आयोजन किस जिले में किया जाता है? चार ऑप्शन है आपके सामने, इसका सही आंसर है ऑप्शन सी बालोद में। बालोद जिला के ग्राम सोरर में सरहरगढ़ महोत्सव का जो है आयोजन किया जाता है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल यहाँ शामिल हुए और सोरर स्थित जो है बहादुर कलारिन के मंदिर में जो है पूजा अर्चना की है। माता बहादुर कलारिन के नाम पर जो है ना छत्तीसगढ़ की बेटियों को वीरता के क्षेत्र में पुरस्कार भी दिए जाने की घोषणा मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल के द्वारा की गई है।
अगला प्रश्न है, किस नगर निगम को धन्वंतरी सस्ती मेडिकल दुकान संचालन में बेस्ट परफॉर्मेंस का अवार्ड मिला है? चार ऑप्शन आपके सामने दिया गया है, इसका सही आंसर है ऑप्शन ए रायगढ़ को। रायगढ़ हो, Raipur में स्थित जो बेबीलोन में ना महापौर सम्मान कार्यक्रम में ना रायगढ़ नगर निगम को जो है धन्वंतरी सस्ती दवाई दुकान के संचालन में बेस्ट परफॉर्मेंस का जो है अवार्ड मिला है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ का पहला मिलेट्स कार्निवल का शुभारंभ किसने किया है? चार ऑप्शन आपके सामने, इसका सही आंसर ऑप्शन सी भूपेश बघेल जी ने किया है। छत्तीसगढ़ का जो पहला मिलेट कार्निवल है ना, उसका जो शुभारंभ है भूपेश बघेल जी ने किया है और इसका जो शुभारंभ हुआ है इस महोत्सव का, वो अरपा पैरी के धार की से जो है शुभारंभ हुआ है, जो कि राज्य गीत भी है छत्तीसगढ़ का। और पहली बार हो रहे इस कार्निवाल में छत्तीसगढ़ के जो है ना साथ साथ देश के अन्य सात राज्यों ने भी भाग लिया है। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा कितने राज्यों ने भाग लिया, छत्तीसगढ़ के साथ साथ अन्य सात राज्यों ने, और छत्तीसगढ़ को मिला दिया जाए तो टोटल आठ राज्यों ने इसमें भाग लिया था। यह Raipur के सुभाष स्टेडियम में हुआ है और सत्रह से उन्नीस फरवरी जो है तीन दिवसीय कार्यक्रम चला है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ राज्य में अब तक कितने सरकारी स्कूलों में इंटरनेट की सुविधा पहुंच चुकी है? चार ऑप्शन आपके सामने है, इसका सही आंसर है ऑप्शन बी चौदह हजार चार सौ उनहत्तर स्कूलों में। सरकारी स्कूलों में इंटरनेट सुविधा उपलब्ध कराने में जो छत्तीसगढ़ है ना टॉप टेन में जो है छठवें स्थान पर है, है ना, और चौंतीस परसेंट सरकारी स्कूलों में यह सुविधा ऑलरेडी पहुंच चुकी है और अब तक जो है ना ये सोलह हजार चार सौ उनहत्तर स्कूलों में यह सुविधा पहुंच चुकी है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में अब तक कितने गांवों में गौठानों के निर्माण की स्वीकृति दी गई है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, इसका सही आंसर है ऑप्शन सी दस हजार सात सौ बत्तीस। राज्य में ना सुराजी ग्राम योजना के ना गरवा कार्यक्रम के अंतर्गत है, तो सुराजी ग्राम योजना के गरवा कार्यक्रम के अंदर राज्य में अब तक जो है ना दस हजार सात सौ बत्तीस गांव में गौठानों के निर्माण की स्वीकृति दी गई है, जिसमें से नौ हजार सात सौ बीस गौठान ऑलरेडी निर्मित हो चुके हैं और वो संचालित भी हो रहे हैं, और जो आठ सौ पच्चीस गौठान है ना वो निर्माणाधीन है और अभी एक सौ सत्तासी गौठानों का निर्माण कार्य शुरू होना बचा हुआ है। राज्य में जो गोधन न्याय योजना की शुरुआत थी ना वो बीस जुलाई दो हज़ार बीस में हरेली पर्व से हुई थी। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसका नाम मंच संचालन के लिए golden book of world records में दर्ज हुआ है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, इसका सही आंसर ऑप्शन सी कामिनी कौशिक की। छत्तीसगढ़ के धमतरी जिले के कलेक्टर ऋतुराज रघुवंशी ने धमतरी नगर की महिला जो है ना कामिनी कौशिक को एंकरिंग के क्षेत्र में अधिकतम संचालन के लिए golden book of world record की ओर से सर्टिफिकेट, मेडल और लोगो टी शर्ट प्रदान किया है।
अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय मास्टर वेट लिफ्टिंग व पावर लिफ्टिंग प्रतियोगिता में छत्तीसगढ के खिलाड़ियों ने कितने पदक जीते हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, आठ पदक जीते हैं। राष्ट्रीय मास्टर वेट लिफ्टिंग और पावर लिफ्टिंग प्रतियोगिता में ना छत्तीसगढ खिलाड़ियों ने टोटल आठ पदक जीते हैं। आठ में से कितने? पांच स्वर्ण है, दो रजत है और एक कांस्य पदक शामिल है। इसका आयोजन स्थल कहाँ था? आयोजन स्थल था वाराणसी, है ना। वाराणसी में आयोजित जो थी ना राष्ट्रीय प्रतियोगिता में अट्ठारह राज्यों के लगभग जो है आठ सौ मास्टर खिलाड़ियों ने अपनी प्रतिभा का जो है प्रदर्शन किया है। इसमें वेट लिफ्टिंग और पावर लिफ्टिंग प्रतियोगिता में ना धमतरी के शीतलेश पटेल ने ना एक स्वर्ण और एक रजत पदक हासिल किया है। वहीं साथ साथ जो कोरिया की आशा तिग्गा है ना, उन्होंने दो स्वर्ण पदक अपने नाम किए। Raipur के मानिक ताम्रकार ने दो स्वर्ण पदक जीते और Durg के प्रमोद कच्छ को एक रजत व एक कांस्य पदक से संतोष करना पड़ा। अगला प्रश्न है, शिवनाथ रिवर फ्रंट किस जिले में बनाया जाएगा? चार ऑप्शन आपके सामने, इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, Durg में। सात करोड़ से Durg जिले में जो है ना शिवनाथ रिवर फ्रंट तैयार किया जाएगा और साथ साथ इसके साथ साथ जो है Durg जिले के शिवनाथ नदी में ना एक और लक्ष्मण झूला यानी सस्पेंशन ब्रिज जो है बनाया जाएगा, जिसकी लागत जो है ना तीस करोड़ रुपए की होगी। अब पहला जो पहला जो लक्ष्मण झूला है ना वो अमलेश्वर में है, है ना, इसको और दूसरा जो है पाटन क्षेत्र के ठकुराइन टोला में इसका निर्माण चल रहा है। इन दोनों के जो है ना आकर्षण को देखते हुए ना Durg जिले में तीसरा लक्ष्मण झूला जो है शिवनाथ नदी के महमारा एनिकेट के पास जो है बनाया जा रहा है। और Durg शिवनाथ नदी में बढ़ रहा यह ब्रिज जो है ना, जो तीसरा तीसरा जो लक्ष्मण झूला है, यह महादेव घाट अमलेश्वर में बने लक्ष्मण झूले से ना दो गुना लंबा होगा। इसकी लंबाई जो है तीन सौ मीटर होगी और चौड़ाई तीन मीटर की होगी, जबकि महादेव घाट का जो ब्रिज है वो एक सौ सिर्फ एक सौ पचास मीटर ही लंबा है। अगला प्रश्न है, मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल के द्वारा तेंदुपत्ता संग्रहण दर को पच्चीस सौ रुपए से बढ़ाकर कितने रुपए प्रति मानक बोरा किया गया है? चार ऑप्शन आपके सामने, इसका सही आंसर है ऑप्शन बी चार हजार रुपए। दोस्तों आज के लिए आपका क्वेश्चन है कि छत्तीसगढ हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हो गए? इसका सही आंसर आप हमें हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आज के लिए बस इस, इतना ही दोस्तों। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आपकी, आपको इस वीडियो की PDF हमारे टेलीग्राम में मिल जाएगी। आप हमारे टेलीग्राम के साथ साथ हमारे Facebook और Instagram से भी हमसे जुड़ सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए thank you, thank you so much.